हे गाइस व्हाट्सअप। तो आज की वीडियो में बात करने वाले हैं क्रैंक वेट्स के बारे में, बुलेट के क्रैंक वेट्स के बारे में, क्योंकि बुलेट पर्टिकुलर क्रैंक वेट की वजह से ही बिकती है। तो बहुत से भाइयों ने कमेंट किया कि क्रैंक वेट बताओ कि कौन सी बुलेट में कितने किलो की क्रैंक आती है। वो मैं वीडियो बना चुका हूँ, लेकिन आज हम बुलेट की क्रैंक्स के बारे में बात करेंगे कि कौन से बुलेट में आज तक सबसे Heavy Crank आई है। जो आपके सामने बी एस फोर मॉडल है, इसमें कितने किलो की क्रैंक आती है, बी एस सिक्स में कितने किलो की क्रैंक आती है बुलेट के अंदर, ठीक है, कौन से में बढ़िया साउंड है। तो सबसे पहले तो मैं आपको इसकी बता देता हूँ, ये दो हज़ार उन्नीस मॉडल है बुलेट, ठीक है, और बी एस फोर है ये। तो अगर हम इसकी बात करें तो इसके अंदर आती थी दस किलो की क्रैंक, ठीक है, टेन के जी क्रैंक। मैं वही बात करूंगा जो मैंने आज तक क्रैंक वेट देखे हैं, ऐसे मैं आपको कोई भी बात नहीं बताऊंगा, ठीक है। तो इसके अंदर आती थी दस किलो की क्रैंक, ठीक है। और अब जो बी एस सिक्स मॉडल आ रहा है Standard ही पर्टिकुलर, उसके अंदर भी दस किलो की ही क्रैंक है। और थ्री फिफ्टी जो एक्स आ रहा है विदाउट सेल्फ स्टार्ट वाला, उसके अंदर भी दस किलो की क्रैंक है सेम, ठीक है। और जो एक्स ई एस आ रहा है फिलहाल इलेक्ट्रिक स्टार्ट वाला, इलेक्ट्रा का न्यू मॉडल है वो, न्यू जनरेशन नेक्स्ट जनरेशन बोल सकते हो आप उसको, थोड़ा सा अपग्रेड किया है उसको, तो उसमें आती है एट के जी की क्रैंक क्लासिक वाली सेम। और इलेक्ट्रा जो पहले आती थी उसके अंदर भी एट के जी की ही क्रैंक आती थी, ठीक है। तो क्रैंक तो दस किलो की आती है फिलहाल अगर आप Standard लोगे तो, जो कि बहुत बढ़िया है, ठीक है, बढ़िया क्रैंक है, दस किलो बहुत अच्छा वेट माना जाता है, ठीक है। अब हम बात करते हैं पुरानी बुलेट्स के बारे में। तो जो पुरानी बुलेट आती थी, अगर हम पर्टिकुलर Standard की ही बात करें तो जो पुरानी Standard आती थी, मैंने देखी है एक नाइनटीन सिक्सटी सेवन मॉडल की, उन्नीस सौ सड़सठ, नाइनटीन सिक्सटीन सेवन, उन्नीस सौ सड़सठ मॉडल एक बुलेट थी, ठीक है। तो उसकी हमने क्रैंक वेट किया था, उसकी जो क्रैंक थी वो थी साढ़े नौ किलो की, ओके। उसकी क्रैंक का जब हमने वेट किया उसके अंदर आया साढ़े नौ किलो। फिर एक उन्नीस सौ पचहत्तर मॉडल थी जो पिछले साल आई थी, मेरे फ्रेंड की शॉप एक्चुअली, ठीक है, मिस्त्री है वो, तो उसके जो बुलेट थी उन्नीस सौ पचहत्तर वाली, उसके अंदर जो क्रैंक थी वो थी नौ किलो की। लेकिन उन्नीस सौ पचहत्तर में वो मेरे को बता रहा था कि दो तरह की बुलेट आती थी, ठीक है, एक में साढ़े नौ किलो की भी क्रैंक आती थी, ठीक है। तो उस टाइम उन्नीस सौ पचहत्तर में दो तरह की बुलेट आती थी, जी टी इंजन आता था उस टाइम पे। फिर हमने देखी एक उन्नीस सौ छियासी मॉडल बाइक हुई, आई हुई थी Standard ही, उसके अंदर हमने जब उसकी क्रैंक निकाली तो उसके अंदर भी एट किलो की ही क्रैंक थी। हाँ जी, Standard के अंदर आठ किलो की क्रैंक उन्नीस सौ छियासी मॉडल। अब आप पीछे वाले मॉडलों से हिसाब लगा सकते हो कि फिलहाल इसी मॉडल में फिर तो अच्छी खासी क्रैंक है। ये मैं आपको बिल्कुल रियल बात बता रहा हूँ, यूं ही नहीं, हालांकि मेरे पास प्रूफ तो नहीं है क्योंकि उस बंदे ने मेरे को बताया है, वो मिस्त्री है, झूठ तो बताएगा नहीं, उनका रोज़ का काम यही है, ठीक है। कभी मैं किसी और दिन आपको उससे भी मिल वीडियो के थ्रू पूछवा दूंगा। ये चैनल मैंने इसलिए बनाया हुआ है क्योंकि मेरे फ्रेंड सर्कल में बहुत से यार दोस्त हैं जो सभी बुलेट के ही पसंद करने वाले हैं, ठीक है। फिर उसने एक 2009 मॉडल उसके पास मिलिट्री वाला आया हुआ था। बहुत से भाई मिलिट्री बुलेट की भी पूछते हैं, भाई मिलिट्री बुलेट में कितने किलो की क्रैंक आती थी, तो वो 2009 मॉडल था, उल्टे गेयरों वाला जो आता है वही वाला सीआई इंजन के साथ ही, उसके अंदर भी भाई 8 किलो की ही क्रैंक थी, ठीक है, क्योंकि उसकी क्रैंक बनवानी थी तो उसका वेट हमने किया था, उसके अंदर भी 8 किलो की ही क्रैंक थी, ठीक है। और 2004 से 2010 तक या जो फिलहाल अभी आ रहे हैं, अगर हम सीआई इंजन की बात करें तो 2010 तक आया है वो, 2004 से लेके, तो जो सीआई इंजन था उसके अंदर भी 10 किलो की ही क्रैंक आती थी, लगभग 10 किलो के करीब ही थी उसका वजन, कम हो सकता है थोड़ा बहुत, थोड़ा बहुत ज़्यादा हो सकता है, लेकिन अराउंड 10 किलो ही आता था। सीआई इंजन जो 2004 से लेके 2010 तक आया है उसके अंदर भी 10 किलो की ही क्रैंक आती थी, ठीक है। हाँ, लेकिन उसके थंब का जो मुकाबला है ये वाला इंजन नहीं कर सकता, उसका थंब बहुत बढ़िया था, ठीक है, ये बात तो कहनी पड़ेगी, लेजेंडरी थंब था उसका। फिर 2010 से लेकर अब 2020 तक तो मैंने आपको बता ही दिया आगे, तो यही आ रही है क्रैंक, ठीक है। बुलेट 500 की अगर हम बात करें तो उसके अंदर जो ये रेगुलर मॉडल है आपका, जो बुलेट 500 आता था अभी बी एस फोर के अंदर, अब तो 500 सीसी को बंद कर दिया गया है, उसके अंदर भी Standard वाली ही क्रैंक आती थी, 10 किलो की ही सेम क्रैंक, ठीक है, कोई फर्क नहीं है बुलेट 500 और बुलेट 350 की क्रैंक्स के बीच में, ओके। तो मैंने लगभग आपको सभी मॉडल जो आए हैं अभी तक उनके बारे में बता दिया है। अब बात करते हैं मैक्सिमम क्रैंक के बारे में। तो मैक्सिमम क्रैंक जो प्रदीप नाम का मेरा दोस्त है उसने मेरे को बताया है कि जो क्रैंक है मैक्सिमम वो 12 किलो की आई है आज तक, लेकिन उसने भी ऐसा सुना ही है, अभी तक हमने लाइव नहीं देखा है कि कौन से मॉडल में आई है, कभी देख लेंगे तो मैं आपको बता भी दूंगा, लेकिन हमें अभी तक कंफर्म नहीं है कि 12 किलो की ही क्रैंक आई है, क्योंकि जो उसका जो इंजन का जो खाना होता है जिसके अंदर क्रैंक होती है पर्टिकुलर, उसके अंदर 12 किलो की ही क्रैंक आ सकती है, उसको आप बनवा भी सकते हो। हाँ, एक चीज़ और कि क्या आप क्रैंक वेट बढ़वा सकते हो? बिल्कुल बढ़वा सकते हो, आप उसको 12 किलो तक ले जा सकते हो, लेकिन उसमें इतना मज़ा नहीं आएगा आपको, 10 किलो तक की क्रैंक काफ़ी है। अगर आप 12 किलो की क्रैंक करवा भी लोगे, बढ़ जाता है क्रैंक वेट, तो उसमें आपको वो वाला मज़ा नहीं आएगा, ठीक है। तो क्रैंक वेट तो 10 किलो काफ़ी है, आप रेगुलर अभी वाली जो बुलेट आ रही है वो ले सकते हो। लेकिन एक चीज़ और है, उसके अंदर पटाखा नहीं बजेगा क्योंकि उसके अंदर EFI आ गया है अभी, लेकिन क्रैंक उसके अंदर 10 किलो की ही है, ठीक है। मैंने कंपनी से पता किया है, शोरूम से भी, ठीक है, तो वो भी बता रहे थे कि क्रैंक वेट में कोई चेंज नहीं आया है, ओके। आप क्रैंक चेंज कर सकते हो, इसकी जो Standard है इसके अंदर आप क्लासिक की क्रैंक डाल सकते हो, क्लासिक के अंदर भी आप Heavy Crank डाल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, क्रैंक इंटरचेंज हो जाती है, सब कुछ पॉसिबल है दोस्तों, ठीक है। तो मैं बता रहा हूं आपको कि 12 किलो की आज तक सबसे ज़्यादा क्रैंक आई है और आप क्रैंक वेट को 12 किलो तक ले जा सकते हो, बढ़वाया जाता है, लेकिन उसमें उतना मज़ा नहीं आता है। 10 किलो की क्रैंक मोर देन सफिशिएंट है, क्योंकि आजकल तो भाई ये मैंने जैसे ये बुलेट है इसके अंदर यहाँ पे फिल्टर तो चेंज करवा नहीं रखा ये वाला, ठीक है, यहाँ पे जो फिल्टर आता है फिल्टर, ये जो बैंड पाइप है चेंज नहीं है, इसके अंदर यहाँ पे फिल्टर है, ठीक है, सिर्फ ये ढोल की लगवा रखी है पीछे, ठीक है, शॉर्ट बोतल जो है पतले मुंह वाला वो लगवा रखा है मैंने, इसका भी भाई चलान है। तो क्रैंक वेट का तो थोड़ा सा वो बात रह ही नहीं गई है, आप लोकल में रहते हो तो अलग बात है, लेकिन इतना बड़ा इशू नहीं रहा अभी क्रैंक वेट। तो क्रैंक वेट की अगर हम पर्टिकुलर बात करें तो जो Standard है उसके अंदर ही सबसे ज़्यादा Heavy Crank आई है। आज तक 12 किलो की क्रैंक आई है। बहुत से भाई बोलते हैं 14 किलो की क्रैंक आती है टर्बो वाले इंजन में, इतने किलो की क्रैंक आती है, 18 किलो की। भाई सब ये कही सुनी बातें हैं, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। 12 किलो की क्रैंक बताई जा रही है, वो भी आई है ऐसा बोला जा रहा है। मैंने और जो मेरे नॉन है भाई, वो सारी ज़िंदगी से ही बुलेटों का ही काम कर रहा है, उसके पापा भी बुलेट का काम करते थे, तो ये समझ लीजिए आप उसको कम से कम 18-19 साल तो अब हो गए, ठीक है। तो उसने तो भाई अभी तक 12 किलो की क्रैंक खुद से तो देखी नहीं है। बाकी वो बोल रहा था कि मेरे पापा बोलते थे आती होगी कौन से मॉडल में, ये मुझे पर्टिकुलर पता नहीं है। बाकी सारे मॉडलों की मैंने आपको क्रैंक वेट बताई दी है, ठीक है। तो और तो मैं आपको क्या बताऊं क्रैंक वेट के बारे में। ये 10 किलो की क्रैंक है भाई, इसकी भी साउंड सुन लो। पिछली वीडियो मैंने बोला था कि हर वीडियो में आपको क्रैंक वेट जरूर, साउंड जरूर सुनाएंगे साइलेंसर का, ठीक है। तो यहाँ से ऑन कर सकते हैं इसको, और अब ये सुन लो भाई, थोड़ा सा एक्सेलरेट करता हूँ मैं इसको। तो ये है भाई 10 किलो की क्रैंक की साउंड। इसमें मैं फिर से बता देता हूँ, बैंड आप लगवा लोगे तो साउंड बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी, ठीक है। और Heavy Crank का फ़ायदा ये है कि वो इंजन को चलाए रखती है, ठीक है, ये फ़ायदा है Heavy Crank का। तो बस आज की वीडियो में इतना ही था, क्रैंक के बारे में थे, सारे डाउट आपके क्लियर हो गए होंगे। Heavy Crank बुलेट में ही आती है, बुलेट में ही आएगी और बुलेट में ही आती थी, ठीक है। तो आज की वीडियो में इतना ही था। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों। Thank you.